So guys this is Sunil, welcome to Genron. और 2023 चल रहा है और मैंने Dropshipping ट्राई किया है। 55 दिन हमने Dropshipping ट्राई किया, हमने एक बेहतरीन सी वेबसाइट बनाई, उसके साथ में उसको फेसबुक पे एडवर्टाइज़ किया और हमने एक स्पेसिफिक प्रोडक्ट सेल किया, सिर्फ एक ही प्रोडक्ट, और उस एक प्रोडक्ट से हमने अच्छा खासा प्रॉफिट जनरेट किया है। क्या है टोटल प्रॉफिट, कैसे हमने इसको किया है, फेसबुक एडवर्टाइजमेंट में क्या इंटरेस्ट हमने यूज़ किया था, सब कुछ मैं रिवील करने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर, तो वीडियो पर ज़रूर बने रहिएगा। इसी के साथ प्रोडक्ट कॉस्टिंग कितनी थी, टोटल इनकम कितनी हुई है, कितने ऑर्डर्स टोटल आए हैं, सब कुछ मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो आपके लिए छोटा सा वीडियो बहुत ही किफ़ायतीमंद, फ़ायदेमंद हो सकता है, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अभी के लिए अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं और देखते रहिए Genron Tech.
इस वेबसाइट को हमने जो है बनाया है और वर्डप्रेस पर ये टोटल वेबसाइट जो है डिज़ाइन की गई है। आप देख सकते हैं बेहतरीन सी खूबसूरत वेबसाइट है। चार प्रोडक्ट हमने जो है लिस्ट आउट किए थे वेबसाइट के ऊपर। वैसे और भी प्रोडक्ट्स के फ़ोटोज़ मिल जाएंगे बट उनके सेल जो है हमने शुरू नहीं की थी। हमने बस एक ही प्रोडक्ट बेचा और उसके थ्रू हमने एक बहुत ही अच्छा रेवेन्यू जनरेट किया। बहुत ही बढ़िया सी चीज़ है। अब कौन सा प्रोडक्ट जो है हमने सबसे ज़्यादा सेल किया है, this is this one being youth magico book, और इसको थोड़ा सा हमने अपना टच दिया था। सो, वैसे ये किताब है, एक मैजिकल बुक है जहाँ पे हमें टेन रिफिल्स मिलती है और ये रिफ़िल थोड़ी मैजिकल है कि आप बच्चे जब प्रैक्टिस करेंगे इन रिफ़िल से तो ऑटोमेटिकली जो इंक है वो गायब हो जाती है आफ्टर फोर टू फाइव आवर्स के बाद। तो आ, किस तरह से हमने टाइटल जो भी हमने लिखा आप देख सकते हैं, being youth magico book for children, four set of books, ten refill, और ये टेन परसेंट डिस्काउंट और कैश ऑन डिलीवरी सब फ्री है, अवेलेबल है। और एक और चीज़ हमने डाल दी कि अगर आप एक खरीदते हैं तो the price is four ninety nine, if you buy two और मोर तो थ्री ट्वेंटी फोर में जो है आपको सिंगल बुक पड़ेगी। आ, तो बहुत ही बढ़िया से ही हमने बनाया, सारे डिस्क्रिप्शंस एंड एवरीथिंग हमने डिटेल जो है आ, इस पोस्ट के अंदर, इस प्रोडक्ट पेज के अंदर हमने ऐड की। Some of G I F images भी हमने ऐड किया ताकि थोड़ा सा अट्रैक्टिव लगे, थोड़ा सा एंगेजिंग लगे और कस्टमर जो है बाय करने के लिए सोचे। So this was the website और हमने फिर इसको रन किया, इसकी एडवर्टाइजमेंट हमने चलाई, कैसी ऐड है क्या है वो भी मैं आपको भी बताता हूँ। तो ये मेरा फेसबुक का जो है फेसबुक ऐड अकाउंट है, तो यहाँ पे हमने जो है ऐड अकाउंट चलवाए। तो आप देख सकते हैं मैजिको बुक, मैजिको बुक टू, और ये एक और चीज़ है, मैं एक और टेस्ट कर रहा था। तो ये मेरी पहली बारी है, हमने पहली बारी टेस्ट किया है फॉर 55 डेज़, तो बहुत ही बढ़िया से चला, रेवेन्यू अच्छा जनरेट हुआ। टोटल रेवेन्यू की अगर मैं बात करूँ आपको कितना रेवेन्यू मैंने जनरेट किया, तो यहाँ पे मैंने एक डिटेल बनाया है फ्लो। तो टोटल forty three thousand nine twenty three rupees जो है मैंने जनरेट किए हैं पचपन दिन के अंदर। तो लगभग forty three thousand, forty four thousand के आसपास जो है मैंने जनरेट किया पचपन दिन के अंदर, जो बहुत ही अच्छी सी बात है। अब फेसबुक एडवर्टाइजमेंट में आ जाता हूँ मैं। यहाँ पे आपको थोड़ा सा ये ऑलरेडी मैंने सेलेक्ट करके रखा है, तो मैंने पंद्रह अक्टूबर से जो है शुरू किया था ड्रॉपशिप।
और ये हमने चलवाया था लगभग 10 दिसंबर तक। और उसके बाद मैं ज़रा बिज़ी हो गया था, मैं शादी वादी के लिए थोड़ा सा बाहर चला गया था, भाई की शादी थी इसलिए। तो इस दौरान का अगर मैं आपको डेटा दिखाऊँ तो टोटल परचेजेस जो है 279 दिखा रहा है। वैसे तो थोड़ा ज़्यादा परचेज हमने मारा था, कुछ कुछ डेटा रिकॉर्ड नहीं हुआ है। I guess ये 295 के आसपास का डेटा है। टोटल इन्वेस्टमेंट जो हमने की थी that was around 27,137, ये विदाउट जीएसटी है। विद जीएसटी के साथ भी टोटल डिटेल मैं आपको अभी थोड़ी देर में देता हूँ। तो हमने बहुत अच्छे परचेजेस जनरेट किए, 279 टोटल परचेज जनरेट हुए हमारे और हमने अच्छी खासी इनकम कमाई है। So guys this is the ad international pre school और यहाँ पे देखिए मैंने क्या क्या इंटरेस्ट जो है यूज़ किया, international pre school, Montessori education और प्री किंडरगार्टन। तो ये तीन इंटरेस्ट जो है हमने डाले थे और हमने यहाँ पे थोड़ा सा नैरो डाउन किया था एंगेज शॉपर्स के लिए, तो वही लोगों को ऐड दिखे जो शॉपिंग में इंटरेस्टेड है। और एडवांस प्लस प्लेसमेंट पे हमने जो है ये ऐड जो है चलाई थी। और लोकेशन जो है हमने पूरा इंडिया लिया था और एक्सक्लूड किया था सम ऑफ लोकेशंस। आप चाहे तो स्क्रीनशॉट लेके इसको आप जो है एक्सक्लूड कर सकते हैं अपने ऐड के अंदर। Age category was 25 years to 45 years. तो ये हमने चलाया और हमारा ऐड कैसा दिखता है वो भी आपको दिखा देता हूँ। तो दिस वाज द एड और बहुत ही बढ़िया ऐड हमने बनाया था। यहाँ पे अगर आप ध्यान दें, सो एक मिनट मैं इसको थोड़ा नीचे ले लेता हूँ। हाँ, so this was the ad और ये बहुत अट्रैक्टिव ऐड था। आ, जब आप प्ले करेंगे तो
क्या आप अपने बच्चों का टैलेंट, पोटेंशियल और हिडन
और एक और अच्छी खास चीज़ थी कि इस ऐड को मैंने ही बनाया था, मतलब वीडियो हमने ले लिया था रेडीमेड और इस पर वॉइस ओवर मैंने किया था।
जीनियस एक्टिवेट करना चाहते हैं?
तो बहुत ही बढ़िया से ये तैयार हुआ। 49,000 प्लस हैप्पी पेरेंट्स, हमने एक रेटिंग दे दिया था, स्टार रेटिंग। तो ये इस तरह से हमने पूरा ऐड डिज़ाइन किया था। सो, कैसे ये बनाया है, अगर आप इसका एक प्रॉपर वीडियो चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके पूछे, तो मैं चाहूँगा आपको एक प्रॉपर वीडियो बना के बता दूं कि किस तरह से एडवर्टाइजमेंट को एक अट्रैक्टिव एडवर्टाइजमेंट बनाया जाता है ताकि लोग उससे एंगेज हो और आपको एक अच्छी खासी सेल आए। तो ये था एडवर्टाइजमेंट रिलेटेड एवरीथिंग, मैंने आपको बता दिया है सब कुछ जो है इस वीडियो के अंदर कवर अप किया है। उसके अलावा हमने जो है वेबसाइट के बारे में मैंने कुछ बताया नहीं है आपको, बिकॉज़ हमने ये वेबसाइट कैसे बनाई, क्या तरीके से बनाई, बट येस बनाना बहुत इजी है। अगर आप वर्डप्रेस नहीं जानते हैं तो यूट्यूब के ऊपर जो है सर्च कर सकते हैं वर्डप्रेस पे कैसे काम करते हैं। और होस्टिंगर से जो है मैंने होस्टिंग ली थी, यहाँ से आप होस्टिंग बाय कर सकती हैं, बहुत ही चीपेस्ट होस्टिंग जो है देती है। अगर आप सोच रहे हैं ड्रॉपशिप करना ही है आपको तो होस्टिंगर की होस्टिंग आप बाय कीजिए, बहुत ही चीपेस्ट होस्टिंग देते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं मेरा एफिलिएट लिंक दे देता हूँ, उसे क्लिक करके आप होस्टिंग बाय कर सकती हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने एक कूपन कोड भी दिया है, अगर आप वो कूपन कोड लगाते हैं तो होस्टिंग थोड़ी और चीपेस्ट आपको जो है पड़ जाएगी, मतलब थोड़ा और डिस्काउंट जो है आपको मिल जाएगा।
तो यहाँ से मैंने जो होस्टिंग ली थी वो मैंने सिंगल वेबसाइट होस्टिंग ली थी सिक्सटी नाइन रुपीज़ की, जो मेरे लिए बहुत बढ़िया काम की और सस्ती कीमत पर एक सिंगल सी वेबसाइट बना के अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट किया। लगभग 55 दिन में तो मैंने अपने सारे जो एक्सपेंसेस थे वो रिकवर भी कर लिए थे। 55 दिन नहीं, मैंने तो लगभग शुरू के ही पंद्रह बीस दिन में रिकवर कर लिए थे। सो इस तरह से आप जो है वेबसाइट बना सकते हैं। अगर आप चाहते हैं मैं टोटल डिटेल्ड एक कोर्स बनाऊँ प्रॉपर ड्रॉपशिप को लेके, तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें। मैं चाहूँगा कि आप सब लोगों के लिए मैं एक प्रॉपर कोर्स बनाऊँ जिसको देखकर सीख कर आप जो है पूरी ड्रॉप शिपिंग कर पाए और एक अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट कर पाए। बिकॉज ये सारे कोर्सेज जो है वो पेड कोर्सेज मिलते हैं मार्केट में, बहुत लोग सेल करते हैं, तो मैं आपके लिए फ्री में बना के हमारी वेबसाइट पे मैं डालूंगा। तो ज़रूर एक बार कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए और बताइए। और अगर आप वीडियो देख रहे हैं अभी तक तो ज़रूर लाइक कीजिए। एम रखते हैं 500 लाइक्स के लिए, तो 500 लाइक अगर आती है तो आपके लिए और भी कुछ अच्छा कंटेंट लेकर आएंगे इसी चैनल के ऊपर। अब ओवरऑल अगर देखा जाए कि कितना इनकम जो है हमने जनरेट हुआ, कितना एक्सपेंस हुआ, तो उसका भी मैंने एक छोटा छोटा सा फ्लो चार्ट एक्सेल में बनाया। सो यहाँ पे अगर आप ध्यान दें, इसको मैं ज़रा सो फेसबुक एक्सपेंस की अगर बात करें तो twenty seven one thirty seven is the Facebook expense, eighteen percent G S T मैंने लगा लिया। तो टोटल एक्सपेंस जो था हमारा एडवर्टाइजमेंट में वो thirty two thousand zero twenty one. ये एडवर्टाइजमेंट चल रहा था पचपन दिन तक, तो टोटल पचपन दिन की कॉस्टिंग हमारे पास आ गई है कि हमने लगभग बत्तीस हज़ार के आसपास जो है एक्सपेंस किया है एडवर्टाइजमेंट के पीछे। और उसके थ्रू हमें जो है टोटल ऑर्डर्स जो है it was around two eighty three orders, और प्योरली फेसबुक एडवर्टाइजमेंट के थ्रू ही हम ऑर्डर जनरेट कर रहे थे। तो वैसे तो फेसबुक के जो पैनल है वहाँ पे एड पैनल पे टू सेवेंटी नाइन ऑर्डर्स बता रहे, but total it was around two eighty three, थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है। इनमें से हमने वन नाइन्टी थ्री ऑर्डर को फुलफिल किया था, जिस बिकॉज फुलफिल मतलब डिलीवर्ड किया है, प्योरली सेफली कस्टमर के घर तक हमने पहुंचाया है वन नाइन्टी थ्री ऑर्डर, इसका पैसा हमने जनरेट किया है। रिटर्न भी था, दैट वॉज अराउंड नाइन्टी ऑर्डर्स हमारे थोड़े रिटर्न भी आए, कुछ कैंसिल भी हुए। तो अच्छा खासा मज़ा आ रहा था काम करने में। और जिसमें से हमने ऑर्डर जो है वन सेवेंटी जो है ऑर्डर्स वो ग्लो रोड से हमने किया था, बिकॉज हमने एक भी पैसा जो है नहीं लगाया था। आ, मतलब हमने स्टॉक को जो है हमारे घर पे नहीं मंगवाया था, हम डायरेक्टली जो है सेलर से ही जो है आगे सेल आउट कर रहे थे। तो Glow Road is an app, Glow Road का भी डेटा मैं आपको थोड़ी देर में दिखाऊंगा अच्छा खासा कि उसमें कितना अमाउंट हमारा लगा है प्रोडक्ट को बाय करने में और कस्टमर तक कितने तक पहुंचा है। तो ग्लो रोड से मैंने ज़्यादा ऑर्डर फुलफिल किया वन सेवेंटी, मीशो से सात ऑर्डर फुलफिल किया, और सेल्फ डिलीवरी भी हमने शुरू की थी लास्ट में, जहाँ पे मैंने बस छः ऑर्डर्स को फुलफिल किया था। दस किताबें मैंने मंगवाई थी खुद ही लास्ट में, बिकॉज जब अच्छा खासा सेल आना शुरू हो गया था तो मैं सोचा कि चलो सेल्फ डिलीवरी भी शुरू करते हैं। बिकॉज सेल्फ डिलीवरी में क्या है, अमाउंट ज़्यादा आपको जो है जनरेट होता है, बिकॉज एक मैं आपको बताता हूँ, मैं जब ग्लो रोड ऐप पर आऊँगा तब मैं आपको एक्चुअल कॉस्ट बताऊँगा कि एक्चुअली ये कितने का प्रोडक्ट है और ग्लो रोड कितना चार्ज कर, वो सब डिटेल हम ऐप पर देखेंगे। मीशो, मीशो ज़्यादा यूज़ नहीं किया, मीशो अच्छा प्लेटफॉर्म है, इनकम अच्छी जनरेट होती है, बट इनका प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है। इतना है कि आप मीशो पे ड्रॉपशिप कर ही नहीं पाओगे शुरू में या बीच में। मेरे को मीशो से बहुत प्रॉब्लम हुई है। क्या है मीशो की प्रॉब्लम, अगर आप चाहते हैं तो मैं अलग से एक डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा, तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके मुझे बताइए। उसके बाद इनकम की अगर बात करें, एक्चुअल यही चीज़ है कि हम सोचते हैं कि भैया इनकम कितना हुआ। So the total income was forty three nine twenty three rupees total income हमने जनरेट किया, बट उसमें से नेट प्रॉफिट तो ग्यारह हज़ार का है, ग्यारह हज़ार नौ सौ एक रुपये का है। अब देखिए ग्लो रोड पे अगर मैं आपको बताऊं तो मैंने thirty nine thousand one sixty rupees generate किया वन सेवेंटी ऑर्डर्स को फुलफिल करके। इसी के साथ मीशो पे मैंने सात ऑर्डर फुलफिल किया, it was around अठारह सौ one eighty nine, eighteen hundred and eighty nine rupees जो है हमने जनरेट किया। मीशो के अलावा इसी के साथ हमने सेल्फ डिलीवरी भी की है, तो वहाँ से हमने लगभग टू एट सेवन फोर जो है वो हमने जनरेट किया, दो हज़ार two thousand eight seventy four rupees. तो total income was forty three thousand nine twenty three rupees और उसमें से ग्यारह हज़ार नौ सौ एक रुपये that was an profit. ये हमने माइनस किया है टोटल एडवर्टाइजमेंट का कॉस्ट माइनस our income. तो लगभग पचपन दिन में ग्यारह हज़ार रुपया जो है हमने जनरेट किया है सिर्फ एक प्रोडक्ट को सेल करके, सिर्फ एक प्रोडक्ट, और वो भी ऑर्डर सिर्फ वन नाइन्टी थ्री ही ऑर्डर्स हमने प्रोसेस किए हैं। अब आपको चलता है, चलते हैं ऐप के ऊपर, मैं आपको ऐप दिखाता हूँ, ग्लो रोड का ऐप, मीशो का भी ऐप दिखाता हूँ और सेल्फ डिलीवरी का भी। सेल्फ डिलीवरी मैं यहीं से दिखा देता हूँ आपको। आ, मैंने ऑर्डर फुलफिल किया था डिलीवरी के थ्रू, तो डिलीवरी के थ्रू भी हमने ऑर्डर कुछ फुलफिल किए थे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक ऑर्डर, दो ऑर्डर, इसमें दो ऑर्डर्स थे, तो एक दो तीन चार पाँच ऑर्डर, तो लगभग टोटल पाँच ऑर्डर जो है मैंने सेल्फ डिलीवरी में जो है प्रोसेस किया। और एक ऑर्डर और था जो मैंने पर्सनली, मतलब मेरे घर के पास में ही था ऑर्डर, मतलब एकदम पास में ही आ गया तो मैं खुद ही चला गया था देने के लिए। तो टोटल छः ऑर्डर्स मैंने सेल्फ डिलीवरी किए हैं और सेल्फ डिलीवरी में इनकम बहुत अच्छी होती है। जैसे यहाँ पे फाइव नाइन्टी नाइन का ऑर्डर प्रोसेस किया और मैं, मैं बताऊँ प्रोडक्ट सिर्फ मुझे सत्तर रुपये का पड़ रहा था, मतलब सत्तर सेवेंटी टू सेवेंटी फाइव रुपीज़ में जो है प्रोडक्ट मैं घर पे लाता था और मैं इसको डिस्पैच करता था।
So now guys this is the Glow Road app और इस पे मैं आपको डेटा दिखाने वाला हूँ कि क्या डेटा जो है यहाँ पे टोटल जो है कलेक्ट हुआ है। तो यहाँ पे देखिए माय ऑर्डर्स में 268 ऑर्डर्स है जो हमने प्रोसेस किए हैं। इसमें लगभग 90 के आसपास तो रिटर्न ही थे हमारे। तो my orders में मैं चलता हूँ, तो यहाँ पे अगर आप ध्यान दें तो यहाँ पे इतने सारे ऑर्डर्स जो है हमने प्रोसेस किए हैं। मैं चलता हूँ डिलीवर्ड के अंदर, तो डिलीवर्ड में अगर मैं आपको दिखाऊँ तो यहाँ पे देखिए ये इतने सारे ऑर्डर्स जो है हमने डिलीवर्ड किए हैं और ये ढेर ढेर सारे हैं, बहुत सारे ऑर्डर्स हैं। तो और भी नीचे डेटा है वैसे तो। अब एक ऑर्डर के अंदर मैं चलता हूँ, आपको दिखाता हूँ हमने कितना इनकम यहाँ से जनरेट किया। तो ऑर्डर लगभग फोर नाइन्टी एट रुपीज़ जो है फाइनल कस्टमर प्राइस जो है हम लेते थे फोर नाइन्टी एट रुपीज़। इनमें जो हमारा इनकम होता था that is around two fifty six rupees. देखिए नीचे देखिए margin you earned two fifty six rupees जो है हम अर्न करते थे। अब आ, हर एक ऐप पे एक लिमिटेशन है कि अगर कोई प्रोडक्ट आप सेल कर रहे हो तो उसको आप ज़्यादा प्राइस में सेल नहीं कर सकते हो। अगर आप ग्लो रोड मीशो यूज़ करो तो देखिए टू नाइन्टी एट रुपीज़ मैक्सिमम मैं जो है ले सकता हूँ कस्टमर से, बट सेल्फ डिलीवरी में मैंने छः सौ, छः सौ, सात सौ रुपये भी मैंने लिए हैं।
सो दोस्तों ये था टोटल रोड मैप जो हमने बताया ड्रॉपशिप कैसे हमने 55 दिन किया और हमने एक अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट किया अराउंड 45,000, 44,000 के आसपास। इसको मैं अगर और कंटिन्यू रखता 3 महीने तो मेरा रेवेन्यू और अच्छा होता, शायद, अ, 77 या 1 लाख के आसपास मैं कर सकता था एकदम आसानी से एक महीने के अंदर। बट ये मैंने किया नहीं बिकॉज ऑफ सम कंडीशंस, थोड़ा बिजी हो गया था। बट यस, इसको मैं ज़रूर कंटिन्यू करूँगा और आगे आपको जो है इसकी डिटेल्स जो है ज़रूर शेयर करूँगा इसी चैनल पर। तो अगर आप चैनल पर नए हैं जैसे मैंने बताया तो सब्सक्राइब कर लो अभी, ताकि आगे का जो डिटेल है मैं आपको शेयर करता रहूँ और आप देखते रहे और सीखते रहे। तो चलिए फिर वीडियो को एंड करते हैं।